हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। मकर संक्रांति 14 जनवरी को बहुत अच्छे से पूरे विश्व में किसी न किसी रूप में मनाई जाएगी। ये 14 तारीख का बहुत विशेष महत्व होता है मकर संक्रांति को लेकर के। तो आज इस अंक में हम मकर संक्रांति के कुछ महात्म्य पर प्रकाश डालने वाले हैं और कुछ विशेष उपाय भी आपको हम बताएंगे। मकर संक्रांति के इस पावन अवसर पर सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और मेरा प्रणाम। अब आइए, मकर संक्रांति का विशेष पर्व इतना खास क्यों है, है ना, इस इस पर्व पर भी हम दृष्टि डालते हैं। सबसे पहली बात तो सूर्य छः महीने दक्षिणायन रहते हैं और सूर्य छः महीने उत्तरायण रहते हैं। उत्तरायण का जो समय है वो देवताओं का दिन कह लें, देवताओं की सुबह कह लें, वो माना जाता है, यानी कि वो समय अपने आप में शुभ होता है। सूर्य जब भी मकर राशि में आते हैं, जैसे 14 जनवरी को सूर्य धनु राशि से निकल करके एक माह के लिए मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, तो सूर्य का मकर राशि में प्रवेश करने का जो प्रथम दिन होता है उसी दिन सूर्य उत्तरायण हो जाते हैं छः महीने के लिए। तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि छः महीने सूर्य अब उत्तरायण में रहेंगे, जो कि देवताओं के दिन और देवताओं की भोर कहलाती है। दूसरी बात कि सूर्य इस दिन से तिल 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 बढ़ने लगते हैं, मतलब सूर्य तो बढ़ते नहीं है तो क्या होता, दिन बढ़ने लगता है, प्रकाश बढ़ने लगता है। और जब समय अवधि प्रकाश के रूप में किसी भी समाज को, किसी भी देश को, किसी भी सभ्यता को या विश्व को जब प्राप्त होती है तो काम करने की क्षमता, शैली, सब चीज़ों के ऊपर अच्छा खासा असर आता है। हिंदू शास्त्र में, हमारे विशेष शास्त्र में बहुत सारी बातें मकर संक्रांति को लेकर के बताई गई हैं अलग-अलग धर्मों के हिसाब से। आइए पहले मैं आपको छोटी सी एक डेफिनेशन बता देता हूँ, उसे आप जरा सा जान लीजिएगा। मकर संक्रांति का पर्व प्राय प्रतिवर्ष 24 जनवरी को आता है। खगोल शास्त्रियों के अनुसार इस दिन सूर्य अपनी कक्षाओं में परिवर्तन कर दक्षिणायन से उत्तरायण होकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं। जिस राशि में सूर्य की कक्षा का परिवर्तन होता है उसे संक्रमण या संक्रांति कहा जाता है।
कहने का भाव, जैसे मैंने आपसे समझाया कि सूर्य का धनु राशि से निकल करके मकर राशि में आना, ये सूर्य संक्रांति कहलाती है। यानी कि सूर्य एक महीने एक राशि में रहते हैं, जब सूर्य एक राशि को पार कर करके अगली राशि में जाते हैं तो वो उसी ग्रह की या उसी राशि की संक्रांति कहलाती है। इस बार सूर्य मकर राशि में है तो ये मकर संक्रांति है, लेकिन मकर संक्रांति का विशेष महात्म्य में है। कुछ बातें मैंने पहले भी बताई कि सूर्य उत्तरायण हो रहे हैं छः महीने के लिए, और जैसे गंगा सागर में बहुत बड़ा आयोजन होता है मकर संक्रांति के दिन, अपने अपने अलग-अलग हिसाब से अलग-अलग दान पुण्य किए जाते हैं। उत्तर भारत की हम बात करें, उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो खिचड़ी का बाहुल्य रहता है। खिचड़ी बनाई भी जाती है, बांटी भी जाती है, खाई भी जाती है। तिल आदि के लड्डू बांटे जाते हैं, सूर्य भी तिल तिल बढ़ते हैं। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में भी प्रथम बहुओं की जो संक्रांति होती है मकर के रूप में बड़ी धूमधाम से मनाई जाती है। सौभाग्यवती स्त्रियों को मंगल द्रव्य दिए जाते हैं, तिल आदि के लड्डू बांटे जाते हैं और महाराष्ट्र में भी तिल आदि के लड्डू बना करके उनका प्रचलन बहुयात में किया जाता है प्रसाद रूप में। राजस्थान की बात करें तो चौदह रूपों में चौदह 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 अलग वस्तुएं सौभाग्यवती महिलाएं बायने के रूप में देती हैं। और यदि हम इसी के साथ साथ पंजाब में आ जाएं तो लोहड़ी के रूप में विशेष पर्व मनाया जाता है इसी तारीख में। और इसी रूप में हम सिंधी समाज में आ जाएं, सिंधी समाज की हम बात करें तो सिंधी समाज में भी एक दिन पहले लाल लोही का पर्व मनाया जाता है। यदि हम दक्षिण भारत की बात करें तो दक्षिण भारत में भी आज के दिन पोंगल नाम का बहुत बड़ा उत्सव मनाया जाता है और बहुत बड़ा मेले का आयोजन भी होता है। इसी के साथ साथ हम असम की बात करें, असम में भी बिहू नामक पर्व बहुत सुंदर तरीके से मनाया जाता है। कहने का भाव राजस्थान हो, असम हो, पंजाब हो, उत्तर प्रदेश हो, प्रयागराज का घाट हो, तीर्थराज प्रयागराज हो, गंगा यमुना सरस्वती का संगम हो, साधु संतों की टोलियां हों, गंगा मैया का तट हो, तो आज के दिन बहुत सारे ऐसे शुभ कर्म किए जाते हैं कि आप मानिएगा मत। और एक विशेष समय में, एक विशेष दिन में यदि इस प्रकार के आयोजन होते हैं तो उसका परिणाम विराट रूप ले लेता है। आज के दिन से मतलब है मेरा चौदह जनवरी से। अभी मेरी वीडियो आप एक दो दिन पहले एडवांस देख रहे हैं, हो सकता है जो चौदह जनवरी को देखें तो उनके लिए आज का दिन होगा, है ना। इसलिए हम आज का ही दिन इसको मुंह से बोल रहे हैं, लेकिन अभी हमारी वीडियो एक दो दिन पहले ही हमने आपको इसके लिए बताने के लिए सबको दी है। दूसरी बात, गंगा, यमुना, सरस्वती प्रयागराज में ऐसा मान्यता है कि प्रभु जो हैं अपने रूप बदल करके, भेष बदल करके वहाँ स्नान के लिए आते हैं। बताइए, आज के दिन किसी भी सरोवर के तट पर तट पर बैठ कर के गायत्री यज्ञ करना, गायत्री हवन करना, सूर्य की साधना करना विशेष महत्व में माना जाता है। आज के दिन तिल की मिठाई बांटना अपने आप में विशेष महत्व रखता है। आज के दिन सूर्य के 108 नाम पढ़ना, सूर्य की साधना करना विशेष महत्व रखता है। कहने का भाव मेरे साधकों, मेरे दर्शकों, आज के दिन जितना भी कुछ आप अच्छे से कर लेंगे ना, आपको उसके पुण्य की बहु प्राप्ति होगी। बहुत अच्छे से आपको उसके पुण्य मिलता रहेगा, क्योंकि पूरे भारत के कोने-कोने में किसी न किसी रूप में सूर्य की साधना की जाती है। और वैसे भी उगते हुए सूर्य को प्रणाम किया जाता है, नमस्कार किया जाता है। अपने शास्त्र के हिसाब से हम सूर्य देवता को जल देते हैं। नवग्रहों के मुख्य देव भगवान सूर्य हैं, अर्थात नवग्रहों में राजा की उपाधि सूर्य को प्राप्त है। सूर्य प्रकाश के द्योतक हैं, सूर्य हमारे नेत्रों के स्वामी हैं, सूर्य प्राण के स्वामी हैं, सूर्य पिता के कारक हैं। सूर्य की आभा, सूर्य की साधना से व्यक्ति का जो चेहरा है देदीप्यमान हो जाता है, उज्जवल कांति व्यक्ति के ऊपर उज्जवल आभा निखर आती है। तो सूर्य की साधना ही तो अपने आप में मेरे साधकों, मेरे दर्शकों बहु प्रचलित हैं ही हैं। और ये देखो गंगा सागर में कितना बड़ा आयोजन किया जाता है। ऐसी भी मान्यता है कि जब भागीरथ जी ने गंगा मैया की तपस्या की तो गंगा मैया, ऐसी मान्यता है कि मकर संक्रांति के ही दिन कपिल मुनि के आश्रम में होती हुई अपने स्थान को उन्होंने अपने स्थान पर व्यवस्थित हुई। तो बहुत सारी मान्यता है जिससे आपने देखा होगा साठ हज़ार पुरखों को, है ना, किस प्रकार से उन्होंने उद्धारित उनको किया। तो आज बस मेरा कहने का भाव आपसे यही है, जो जो हमारी बात को सुन रहे हैं, कि 14 जनवरी को सुबह सुबह नहा लें, धो लें और सूर्य भगवान को प्रणाम करें, सूर्य की साधना करें और अपने घर में तिल के लड्डू आदि सूर्य, जब आप सूर्य को जल दें ना, तो पहले से ही जो आपने तिल के लड्डू बना रखे हैं या, या दिन में बनाएंगे या बनाएंगी जो भी है, तो आप एक दो तिल का लड्डू पहले से एडवांस में बना लें या खाली तिल और शक्कर उस सूर्य वाले जल में भी डाल करके सूर्य नारायण को अर्घ्य दें। बहुत अच्छा माध्यम है। और जब सूर्य भगवान को अर्घ्य दें, ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, इस प्रकार से उनके नामों का उच्चारण करें। फिर अपनी पूजा के स्थान में बैठ करके कुछ पल आदित्य हृदय स्तोत्र एक बार पढ़ सकते हैं, सूर्य देवता के 108 नाम पढ़ सकते हैं। और सूर्य से संबंधित हम जैसे सूर्य देवता के विभिन्न मंत्र हैं, ओम ह्रीं हंसः, ओम ह्रीं ह्रीं सूर्याय नमः, ओम ह्रीं तिग्मरश्मय आरोग्यदाय सूर्याय स्वाहा। कोई भी जो सूर्य का मंत्र हो सबसे आसान है ओम ह्रीं सूर्याय नमः, और बहुत अच्छा मंत्र है ओम ह्रीं सूर्याय नमः। इस मंत्र की 5 माला, लाल चंदन की माला हो, रुद्राक्ष की माला हो, उससे हम करें और सूर्य को अर्घ्य आदि दें, नमस्कार करें, अपनी साधना को बलवान बनाएं, आपको बहुत अच्छा आशीर्वाद मिलेगा। आपकी जन्म पत्रिका के निस्तेज सूर्य तेजवान होंगे, आपको उनका आशीर्वाद होगा। और सूर्य यदि मेहरबान होता हो जाते हैं तो जैसे सूर्य रात में नहीं होते, जैसे ही सुबह भोर होते ही सूर्य निकलते हैं, सारे अंधकार को लील जाते हैं और सारी इस कायनात को प्रकाशमान बना देते हैं। सविता इनका नाम है, है ना। तो जैसे एक अंधकार को दूर करके जीवन में प्रकाश लाते हैं, ऐसे ही सूर्यदेव हमारे जीवन में भी प्रकाश लाते हैं। और हमारे जीवन में जितनी भी आ, समस्याएं हैं, मुसीबतें हैं, अंधकार रूपी भटकाव में हम भटक रहे हैं, तो सूर्य की साधना उसको एक प्रकाश देती है, उसको एक मोड़ देती है। तो इसीलिए मेरे साधकों, सूर्य की साधना नितांत आवश्यक है। सूर्य की साधना से हमारे नेत्रों के ऊपर भी अच्छा प्रभाव आता है, नेत्रों की ज्योति बढ़ती है। तो जैसे आप चाक्षुषी विद्या का पाठ जो लोग जानते हैं, जिनके नेत्रों में प्राय विकार रहते हैं, उन्हें मकर संक्रांति के दिन से प्रारंभ करना चाहिए चाक्षुषी विद्या का साधना। एक बार चाक्षुषी विद्या पढ़ लीजिए, फिर हर संडे पढ़ सकते हैं या प्रतिदिन एक बार पढ़ सकते हैं। आपके नेत्रों में जो विकार हैं वो भगवान सूर्य की कृपा से, सूर्य देव की कृपा से अवश्य दूर होते हैं। जिनके चेहरे की लावण्यता चली गई है, गायब हो गई है, उन्हें गायत्री मंत्र दिल लगा करके पढ़ना चाहिए। चमत्कार आपको बताने की आवश्यकता नहीं, खुद नज़र आ जाएगा। और अपनी अपनी सभ्यताओं के हिसाब से, अपनी अपनी मान्यताओं के हिसाब से जो भी आप दान पुण्य आपके बड़े बुजुर्ग करते आए हैं, आपको भी करना चाहिए। इन सब बातों में अंधविश्वास नहीं ढूंढना चाहिए। और आज के दिन अन्न दान करना, आज के दिन तिल का दान करना, आज के दिन खोए की मिठाई की बर्फ़ी का दान करना, आज के दिन गर्म वस्त्र दान करना, आज के दिन गौशाला की में सेवा करना, आज के दिन पक्षियों को अनाज डालना बहुत अच्छा होता। तो ये उपाय जो मैंने बताए हैं, ये टू इन वन आपका कार्य करेंगे, सूर्य की राशि परिवर्तन का भी और मकर संक्रांति के विशेष पर्व का भी। तो उम्मीद करता हूँ जो बातें मैंने आपको समझाई हैं, बताई हैं, किसी न किसी को लाभान्वित ज़रूर करेंगी और आप ज़रूर करिएगा। चलते चलते भगवान सूर्य सविता देव सभी को अपना ओज तेज प्रदान करें और सभी का कल्याण करें। इन्हीं शुभ आकांक्षाओं के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। ओम सूर्याय नमः।
जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत अनुभव रहा है, मैं फर्श पर पड़ा था, आज गुरुजी की कृपा से अर्श पर हूँ। गुरुजी ने एक मंत्र, मैं जब मैं जब पहली बार मिला था तो मैं ऐसी परिस्थिति में गिरा हुआ था कि मेरे मेरे को ये लगता था कि मैं जिधर भी जाऊँ मेरे तरफ एक तरफ कुआं एक तरफ खाई वाली स्थिति मेरे साथ थी। और गुरुजी ने एक वहाँ उस वक्त तो मेरे को दो मंत्र दिया कि इसका आप पाठ शुरू करो और दो दान करने, दो दान की सामग्री बताई थी और उसको मैंने शुरू किया और उसके बाद से उस वक्त से लेकर आज तक मैं फिर जिस स्थिति में था वो पीछे मुड़कर मैंने नहीं देखा।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।